हाय फ्रेंड्स, ये Bosch का angle grinder है और इसे हम लगभग दो साल से यूज कर रहे हैं और ये बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। Bosch का प्रोफेशनल angle grinder है। हम अपने घर का हाउस वायरिंग या फिर हाउस वायरिंग के लिए जितना भी दीवार काटा जाता है सभी हम इसी से काटे हैं और घर के घर में पिलर में जो लोहा लगता है उसे भी हम इसी से काटे हैं। तो इसका जो carbon brush है वो घिस गया है, उसे हम चेंज करना है। तो इसे हम ऑनलाइन मंगाए हैं, Bosch का ही मंगाए हैं, इसे हम रिप्लेस करेंगे। जो टूटा हुआ, सॉरी, इसके अंदर जो carbon brush लगा है वो घिस गया है, उसे हमें रिमूव करके इसे लगाना है। तो इसे हम कट करके हटा दिए हैं और इसे हम ऑनलाइन अमेजन से परचेज किए हैं। तो चलिए इसे हम ओपन करते हैं और किस तरीक़ा से हमें इसमें लगाना है वो आप देख सकते हो। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। और आपके घर में भी यदि angle grinder आपका ख़राब हो जाता है तो आप इसी तरीक़ा से रिप्लेस कर सकते हो उसके carbon brush को और अपने घर में ही आसानी से यूज कर सकते हो। इसके स्क्रू को हम ओपन कर चुके हैं और यहाँ पे दोनों साइड में एक एक ये carbon brush लगता है। तो इसमें बहुत सारा धूल जम गया है, इसे हम किसी ब्रश से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि जब हम दीवार काटते हैं तो उसमें से बहुत सारा धूल उड़ता है, तो इसमें जम जाता है धूल, उसे आपको पहले साफ़ कर लेना होगा। इसे हमें carbon brush को चेंज करना चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। इसके ऊपर एक स्प्रिंग टाइप का रहता है, उसे पहले हमें निकाल देना है। उसके बाद इसमें जो वायर रहता है इस तरीक़ा से ये फंसा हुआ रहता है, ये थोड़ा टाइट से टाइट से फिट रहता है। यदि टाइट से फिट फिट नहीं रहेगा तो ये स्पार्क करेगा और आग लग सकता है, तो इसीलिए उसे आपको थोड़ा सा टाइट से निकालना पड़ेगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पर देख सकते हो ये एक स्प्रिंग टाइप का है, इसे यहाँ से हटा के इसके बगल में डाल देना है। उसके बाद इस carbon brush को इसमें हमें इस तरीक़ा से रख देना है और यहाँ पर रख दिए और इस वायर को जो है इसके पिन में जिस तरीक़ा से लगा हुआ था उस तरीक़ा से लगा देंगे। यहाँ पर जो carbon brush का जो ऊपर का पिन है वो टूट गया है, इसमें फंसा हुआ है, उसे हम निकाल देंगे। वो थोड़ा सा अंदर में जो थोड़ा सा बचा हुआ है वो फंसा हुआ है। देखिए यहाँ पर ये निकला है, ये थोड़ा सा फंसा हुआ था, पूरा घिस गया है, थोड़ा सा फंसा हुआ था, उसे हम निकाल दिए। अब हम इस carbon brush को लगाएंगे। तो इसे लगाने से पहले आपको चेक कर लेना है वो जो थोड़ा सा पीस बचा हुआ वो उसमें फंसा हुआ है या फिर नहीं फंसा हुआ है। यदि फंसा हुआ है तो उसे निकाल देंगे और फिर इसे लगा के ये जो स्प्रिंग है इसे इस पर डाल देंगे और फिर इस वायर को इसमें लगा देंगे टाइटली। किसी किसी का जो ये जो वायर रहता है वो थोड़ा सा लूज रहता है, तो उसे पिलास की पिलास की मदद से उसे थोड़ा सा दाब देंगे और इसमें लगा देंगे, तब ये अच्छे से टाइट हो जाएगा। और इसे हमें अच्छे से टाइट करके ही लगाना है। यदि टाइट से आप इसे नहीं लगाते हो तो स्पार्क करने के कारण, क्योंकि जब इसमें पावर सप्लाई देते हो और ये रोटेट करता है, मेनली जब दीवार काटते हो इसमें इसमें जो करंट का फ्लो होता है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होता है और high flow high current flow होने के कारण इसमें स्पार्क होने का चांस बहुत ही ज़्यादा रहता है। इसीलिए इसमें जो स्विच लगता है या फिर जहाँ जहाँ पर जॉइंट होता है उसे आपको प्रॉपर टाइट फिक्स कर देना है। अब हम दूसरे साइड का इसे carbon brush को चेंज कर रहे हैं, इसका भी स्प्रिंग निकाल देंगे और इस वायर को निकाल दिए और इसे हमें झीक लेना है। जब वायर आप निकालोगे इस तरीक़ा से आपको निकाल देना है। ये निकल गया वायर। अब हम इस carbon brush को डालेंगे, इसे carbon brush को डाल देना है। इसमें जो carbon brush में जो ऊपर में जो वायर लगा हुआ रहता है वो एक साइड में लगा हुआ रहता है, तो जिस साइड में वायर लगा रहता है उसे दूसरे साइड डालना है ताकि जो इसका जो स्प्रिंग है वो अच्छे से लग सके। इसमें भी इसका जो है carbon brush ये फंसा हुआ है छोटा सा टुकड़ा, उसे भी हमें निकाल देना है। दोनों साइड एक ही एक ही बार ये मेरा घिस गया और टूट गया। चलिए इसे हम चेंज करते हैं और चेंज करने के बाद मैं आपको चला के दिखाऊंगा ये अच्छे से वर्क कर पा रहा है या फिर नहीं कर पा रहा है। angle grinder में कोई भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी हो, तो उसका वीडियो मैं प्रॉपर वीडियो इस यूट्यूब चैनल पर हम अपलोड किए हुए हैं, आप वहां से जाके देख सकते हो और ख़ुद से रिपेयर कर सकते हो। इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप आसानी से उसे रिपेयर कर सकते हो, स्विच भी चेंज कर सकते हो। सारा वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया हुआ है, आप वहाँ से जाके देख सकते हो। इसका भी हम carbon brush को चेंज कर दिए हैं और इस, इसके वायर को भी हम आसानी से लगा देंगे और इसे लगाने के बाद इसका पीछे वाला जो ढक्कन है उसे भी लगा देंगे। लेकिन उससे पहले हम इसे चेक कर लेंगे ये अच्छा से चल चल रहा है या फिर नहीं चल रहा है। और जब भी आप carbon brush लो तो प्रॉपर bosch कंपनी का ही लेना, क्योंकि दूसरे कंपनी का इसमें फिट नहीं होगा और यदि फिट भी हो गया तो वो तुरंत घिस जाता है। इससे पहले मैंने एक लोकल carbon brush लिया था, वो तुरंत घिस गया, लगभग 10 से 15 मिनट के अंदर ही वो पूरा का पूरा carbon brush घिस गया। तो इसीलिए मैं दोबारा ये इसका bosch का ही प्रो, bosch प्रोफेशनल का जो angle grinder का जो carbon brush होता है वो मैंने अमेजन से बाय किया और वही मैं लगा रहा हूँ अभी। और angle grinder को आप थोड़ी देर पे, मतलब कि चार महीना पे या छः महीना पे उसे आप सर्विसिंग कर सकते हो खुद से, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा धूल चली जाता है। जब मेनली दीवार काटते हो तो उसमें से बहुत ज़्यादा धूल निकलता है और इससे आपका जो angle grinder है वो ख़राब हो सकता है, इसीलिए खुद से आप उसे सर्विसिंग कर सकते हो। देख सकते हो ये अच्छे से चल रहा है। चलिए अब हम इसका पीछे वाला ढक्कन लगा देते हैं और फिर से हम अपने काम को शुरू करेंगे इस एंगल angle grinder की मदद से। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।